क्लास ट्वेल्थ 2024 का ये सामान्य हिंदी का जो पेपर देख रहे हो, ये आज 22 फरवरी को सीधे सीधे टकराएगा, सीधे सीधे टकराएगा बाबू। एक एक क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ के जाना, जो लोग मिस कर देंगे समझिए कि वहां पे बड़ी परेशान होंगे। ये जो क्वेश्चन लाया गया है एकदम वायरल question paper, बढ़िया से पढ़ के बस चले जाइए। एनालिसिस कराता हूँ फटाफट से, एकदम धैर्य से समझ लीजिए, एक भी क्वेश्चन मिस मत करना बाबू, रिक्वेस्ट है। वीडियो को प्यारा सा बस लाइक कर दीजिए, चुपके से इसको शेयर कर देना अपने दोस्तों में। चलिए ध्यान दीजिएगा, सामान्य हिंदी का जो पेपर आएगा सेम सेम ऐसे ही आएगा, क्वेश्चन टकराएंगे बाबू। तीन घंटे पंद्रह मिनट वाला पेपर है और सौ नंबर का ये पेपर बाबू। नोट में दिया रहेगा कि पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए। सब लोग ध्यान समझ लीजिए इस question paper को। इस प्रश्न पत्र में दो खंड आएंगे, यानी कि दोनों प्रश्नों खंडों को सॉल्व सॉल्व करना है, एक भी खंड नहीं छोड़ना है। सबसे पहले सब लोग ध्यान से अभी बहुविकल्पी फटाफट से नोट कर लो। यहाँ पे खंड क दे रहा है ना, यहाँ पे पहला का क कि निम्नलिखित में से हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है। मैं डायरेक्ट आंसर बताऊंगा आपको, विकल्प नहीं पढ़ूंगा। इसका आंसर क्या होगा? विचार और वितर्क। बढ़िया से पढ़ के जाना इसको, एकदम रिपीटेड कर लेना दिमाग में बार बार अच्छे से, ठीक है। और बहुत बच्चे बोलेंगे सर नहीं आया तो क्या करेंगे? बाबू आप लोग पढ़ लीजिए, पेपर कोड जो है होता है ना जिले में सात प्रकार का आता है, कहीं ना कहीं आपको ये क्वेश्चंस पेपर में से एकदम टकराया हुआ क्वेश्चंस मिलेंगे, सेम टू सेम मिल सकते हैं, देख सकते हैं। निम्नलिखित में से आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखा गया निबंध कौन सा है? यहाँ पे हो जाए कविता क्या है, क्या होगा कविता क्या है। देखिए ज्यादा वक्त मैं नहीं लूंगा, आप लोग इस पेपर को एकदम ढंग से पढ़ लेना, ढंग से। जो भी बच्चे देख रहे हैं वीडियो को लाइक करके चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए। ग नंबर देखिए, अजात शत्रु रचना की विधा है, अजात शत्रु रचना की विधा है। जल्दी से कमेंट में छाप दीजिए तो क्या होगा इसका आंसर। जो बच्चे बोल रहे हैं सर जीवनी होगा, उन सबका सही है। आज का ये वायरल question paper अच्छे से पढ़ के चले जाना, इसमें एक एक क्वेश्चन को सिलेक्ट किया गया जो कि मोस्ट मोस्ट है। अज्ञेय की रचना है, अज्ञेय की रचना कौन सी है? मेरे विचार, पृथ्वी पुत्र। इसके बाद जो है अगला ऑप्शन यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, यहाँ पे देखिए विचार प्रवाह और शेखर एक जीवनी। कौन सा होगा बाबू? तो शेखर एक जीवनी, चौथा विकल्प को ध्यान में रखना। आप बढ़िया से पढ़ के जाना इसको, ठीक है ना। एक एक क्वेश्चन को सटीकली तैयार कर लो। बहादुर कहानी के लेखक कौन है? जल्दी से फटाफट आप आंसर दीजिए। इसका क्या होगा बाबू? अमरकांत। क्या होगा बाबू? अमरकांत। ये पांच बहुविकल्पी रेडी हो गया ना, दूसरा में आ चुके हैं। सब लोग ध्यान से देखते रहिएगा एक एक क्वेश्चन को। दूसरा कह है रामधारी सिंह दिनकर प्रमुख कवि हैं, किसके हैं बाबू? जल्दी से बताइएगा। तो प्रगतिवादी काव्य धारा के। एकदम क्वेश्चन जो है सीधे सीधे जब टकराएंगे तो आपका मन गदगद हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ख नंबर देखिए, बिहारी की रचना रचनाओं का छंद, बिहारी की रचनाओं का छंद जल्दी से बताइए तो क्या होगा? क्या होगा बाबू? दोहा है। क्या है?
दोहा है। बिहारी के रचनाओं का छंद क्या है? दोहा है। सीधे सीधे दिमाग में नोट कर लो आज। ग नंबर देखिए, आँसू रचना है किसकी है? आँसू रचना है किसकी है बाबू? जल्दी से बताइए तो। जयशंकर प्रसाद जी की। सबको तैयारी है ना? जयशंकर प्रसाद जी, बहुत सुंदर। आगे प्रश्न की तरफ चलेंगे। आगे वाला प्रश्न है कि छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म विद्रोह का कथन है, किसने कहा था? जल्दी से बताइए तो, जल्दी से बताइए किसका है? डॉक्टर नगेंद्र का। किसका है? डॉक्टर नगेंद्र का। ये ऑप्शन चार नंबर विकल्प सत्य है। इसके बाद यहाँ पे अंग नंबर ये वाला तो question पेपर में सबके पेपर में आ सकता है। दूसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष कब हुआ था? दूसरा की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। <clears throat> सब लोग तैयार किए हो ना, एकदम छाप देना आज जाके बाबू, ठीक है। और ये गद्यांश एकदम वायरल question पेपर की तरह आज आपके पेपर में छप के आने वाला है कि दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये दस नंबर का आएगा बाबू। जिसे माता अपने सब पुत्रों को समान भाव से चाहती है, इसी प्रकार पृथ्वी पर बसने वाले <clears throat> जन बराबर हैं, उनमें ऊंच और नीच का भाव नहीं है। जो मातृभूमि के साथ जुड़ा हुआ है वह समान अधिकार का भागी है बाबू, ठीक है। ये गद्यांश आगे थोड़ा सा है और बढ़िया से कर लेना, इसको थोड़ा सा हिंट कर देता हूं। पृथ्वी पर निवास करने वाले जनों का विस्तार अनंत है और देखिए नगर और जनपद, पुत्र और गांव, जंगल में जंगल और पर्वत नाना प्रकार के जनों से भरे हुए। ये ये लिखा है ना, ये यहाँ पे देखिए, ये अनेक प्रकार की भाषाएं बोलने वाले और अनेक धर्मों को मानने वाले फिर भी ये मातृभूमि के पुत्र ही है और इस कारण उसका सौहार्द भाव अखंड है, ठीक है। सभ्यता और रहन सहन की दृष्टि से जन एक दूसरे से आगे पीछे हो सकते हैं, किंतु इस कारण से मातृभूमि के साथ उनका, यहाँ पे देखिए उनका जो संबंध है उसमें भेदभाव नहीं हो सकता। पृथ्वी के विशाल प्रांगण में सब जातियों के लिए समान क्षेत्र है और समन्वय के मार्ग से भरपूर प्रगति और उन्नति करने का सबसे एक अच्छा, मतलब कि सबको सबको एक जैसा अधिकार है। किसी जन को पीछे छोड़कर राष्ट्र आगे नहीं बढ़ सकता, ठीक है। एवं राष्ट्र के प्रत्येक अंग यानी कि सुध हमें लेनी होगी। ये आपको यहाँ पे पांच प्रश्न देखने को मिलेगा। पांच प्रश्न देखिए, जैसे कि क नंबर की उपर्युक्त पद्यांश के पाठ और लेखक का नाम एकदम छाप किया ना इस बार। ख नंबर रेखांकित अंश की व्याख्या पढ़ लीजिए। ग नंबर है समान अधिकार का भागी कौन है, और घ नंबर पृथ्वी का पर किसका विस्तार अनंत है। अंग नंबर देखिए अनंत और जनपद शब्द का अर्थ लिखिए। ये कदम बढ़िया से पढ़ लेना, इसको वायरल जो है ना बढ़िया से पद्यांश और गद्यांश पढ़ के जाना आज। देखिए अथवा में भी दिया है, यदि यह नवीकरण सिर्फ कुछ यानी पंडितों की व आचार्यों की दिमागी दिमागी कर शरत ही बनी रहे तो भाषा गतिशील नहीं होती। देखिए ये चैप्टर का आपको नाम पता चल गया, भाषा जैसे ही शब्द दे देगा तो समझिए कि भाषा और आधुनिकता से, भाषा और क्या है आधुनिकता। बाबू सब लोग एकदम रेडी करके जाना, भाषा और आधुनिकता, भाषा और आधुनिकता के चैप्टर के राइटर कौन है तो देखिए प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी। इसमें भी पांच क्वेश्चंस रहेंगे, पांचों में कह रहा है पहले भाषा यहाँ पे पाठ के लेखक का नाम और पाठ का नाम, रेखांकित अंश की व्याख्या, भाषा का सीधा संबंध किससे है और घ नंबर यूरोपीय देश में शब्द प्रेषण के माध्यम से कौन से हैं। यहाँ पे देखिए अगला है पांचवा नंबर, ये कदम पढ़ लेना। यहाँ पे देख कुठारघात और प्रेषण का अर्थ बताइए। पांचों प्रश्नों को सटीकली तैयार करके जाना बाबू। इसके बाद यहाँ पे देखिए लेके आ चुके हैं चौथा नंबर, एक कदम पद्यांश पढ़ के चले जाइएगा कि दिए गए पद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर दीजिए। यहाँ पे पद्यांश दिया है जैसे कि निज जन्म जन्म से में सुने जीव यह मेरा, धिक्कर उसी था महास्वार्थ ने घेरा। अच्छे से पढ़ लेना, ये मैं आपको हिंट कर रहा हूँ, बस दिखा दे रहा हूँ कि इतना ही पद्यांश है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक। इस पद्यांश को एक बार जरा नजर लगा के बढ़िया से इसमें प्रश्न जो पूछा है ध्यान से पढ़ के चले जाना, हम आखिरी बार बता रहे हैं आपसे, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ पे क ख ग घ अंग पांच प्रश्न रहेंगे, पांचों को सटीकली तैयार करके जाना बाबू। इसमें से क्वेश्चन सीधे सीधे किसी न किसी पेपर कोड में देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे अथवा में भी दिया रहेगा, जैसे कि कौन हो तुम, देखिए कौन हो तुम, यहाँ पे कौन तुम संस्कृति जलनिधि तीर, यहाँ पे तरंगो तरंगों से फेंकी मणि एक, कह रहे निर्जन निर्जन का चुपचाप। इस पद्यांश को बढ़िया से पढ़ लेना। ये किस चैप्टर से बाबू, ये आपके है श्रद्धा मनु से। किससे? श्रद्धा मनु से जयशंकर प्रसाद जी ने लिखा है, उसी से इस पद्यांश को दिया गया है। बढ़िया से पढ़ लेना, एकदम आप पेपर देने जाएंगे ना तो किसी न किसी पेपर कोड में जरूर मिलेगा। आप लोग ध्यान दीजिएगा। हो सकता है किसी बच्चे का जिले का कोड कुछ अलग आ जाए तो वहां पे कुछ क्वेश्चन का चेंजिंग हो सकते हैं, क्योंकि हर एक जगह का अलग अलग पेपर कोड आता है जिले वाइज। तो हमको दोष मत दीजिएगा कि सर जो बता रहे थे सेम हमारा भी जगह पे आ जाए, कुछ चेंजिंग तो होना ही है बाबू, ठीक। आप लोग लेकिन अनिवार्य समझिए कि मेरे ही जगह आ जाए, बढ़िया से तैयार करके जाना। पांचवा देखिए, निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचनाओं का उल्लेख कीजिए। ये पांच नंबर का आएगा बाबू, ये अस्सी शब्दों में आपको लिखना पड़ेगा। जैसे पहला है, दूसरा है, तीसरा, पहला वासुदेव अग्रवाल, दूसरा है प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी और तीसरा है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। किसका आप याद किए हैं, थोड़ा छाप दीजिए तो। पांच के क का लेखक का जीवन परिचय किसका याद किए हैं, छापिए तो जल्दी से कि मैं सर इनका याद किया हूं, मैं इनका याद किया हूं, जल्दी से कमेंट में छाप दीजिए। चलिए पांच के ख पे निम्नलिखित में से किसी एक कवि के साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख कृतियों पर प्रकाश डालिए। ये कवि में किसका याद किए हैं, महादेव वर्मा का या रामधारी सिंह दिनकर का, सुमित्रानंदन पंत, यानी कि तीनों में से किस पे याद किए हैं उसको सटीकली बढ़िया से निधड़क लिखिएगा आज के पेपर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिएगा छह नंबर क्वेश्चन कि पंचलाइट अथवा बहादुर कहानी का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। ये भी आपको अस्सी शब्दों में लिखना है, पांच नंबर मिलेगा। और अथवा में भी दिया है कि आप ध्रुव यात्रा या बहादुर कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए। लगभग सभी बच्चों को पंचानवे परसेंट बच्चों को ये टॉपिक याद हो गया होगा।
कुछ ही छूटे फटके बच्चे होंगे जो कि पाँच परसेंट नहीं याद हो पा रहा होगा, तो भी छोड़ के मत आइएगा, प्रश्न को बना बना के लिख देना आज, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सात नंबर प्रश्न सभी को मालूम है कि स्वपठित खंड का भी सभी जिले के वाइज आता है। आपके जिले में कौन सा तैयारी कराया गया है उसके हिसाब से लगभग मुझे लग रहा है कि आप लोग तैयार कर लिए होंगे, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट सभी जिले के लिए अलग अलग क्वेश्चन आएगा, आप लोग अपने हिसाब से जो आता है पढ़ लेना। इसके बाद यहाँ पे चलिए, यहाँ पे खंड ख पचास नंबर का टकराएगा, पचास नंबर का चुपके से बढ़िया से पढ़ लो, ध्यान देना। यहाँ पे देखिए, जैसे कि खंड ख में आठ का क मिलेगा कि दिए गए संस्कृत पद्यांशों में से, सॉरी गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ लिख के और वाक्य सॉरी अनुवाद करना है, सात नंबर का है। जैसे ये देख रहे हैं ना, यहाँ पे ये गद्यांश आप पढ़े होंगे, बढ़िया से तैयारी किए होंगे कि धन्योत्तम भारतीय भारत देशम यत्र समुललिसति जन मानस पवती और कमा लगाया है, इसको बढ़िया से पढ़ लेना, इसका संदर्भ भी ध्यान से समझ लेना किस पार्ट से दिया गया है, समझ में आ रहा है किस पार्ट से, तो संस्कृत भाषा भाषायम महत्तम वाला पार्ट से इसको पढ़ के इसका संदर्भ लिख के अनुवाद कर देना। इस एकदम टकरा के एकदम आपको जब दिखेगा ना आंख पे तो दिमाग खुल जाएगा। यहाँ पे देखिए ये अथवा में भी दिया है, इसको जो भी बच्चे तैयार किए हैं बहुत बेस्ट है। अगर ये बाय the way कोई भी गद्यांश इसमें से नहीं आया तो आप एक वाला ये गद्यांश पढ़ के जाना, महामना, यहाँ पे महामना मालवीय, ये सभी कोड में देखने को मिलेगा। मतलब हर एक जगह ये वायरल है कि महामना मालवीय वाला जो है ना वो गद्यांश मैंने बताया है बहुत बार, अच्छे से पढ़ लेना बस, ठीक है। इसके बाद आठ का जो है ख देखिए, यहाँ पे परोक्षे कार्यहंतरम प्रत्यक्षे प्रिय प्रवादिनम, इसके बाद प्रिय प्रिय तादृशम मित्रम विस्कुभम पयोमुखम, इसको पढ़ लीजिएगा, इसका पूरा संदर्भ लिख के इसका यहाँ पे अनुवाद कर लेना, ठीक है। यहाँ पे सात नंबर पक्का, यहाँ पे भी अथवा में दिया है बाबू, ठीक है। इस दोनों को अच्छे से तैयार कर लेंगे तो एक टकरा सकता है, बढ़िया से पढ़ के जाना। इसके बाद यहाँ पे देखिए लेके आ चुके हैं नौ नंबर, निम्नलिखित मुहावरों एवं लोकोक्तियों में से किसी एक का अर्थ लिख करके वाक्य में प्रयोग करना है, अर्थ लिखना है और वाक्य में प्रयोग करना है, तब दो नंबर मिलेगा। जैसे अपना उल्लू सीधा करना, सीधे सीधे एकदम अपना उल्लू सीधा कर देना। आज ईद का चांद होना, इसको पढ़ लेना। काला अक्षर भैंस के बराबर, जो भी बच्चे बढ़िया से नहीं पढ़ के जाएंगे ना आज तो दिक्कत हो जाएगा भैया। आप लोग इसको बढ़िया से पढ़ के जाना। चार ऑप्शन रहेगा, एक ऑप्शन वहाँ छूट गया है मुझसे क्योंकि वो खोज रहे थे ना तो दिक्कत दिखा ही नहीं, तो सोचे कि चलो भाई तीन ही को पहले बताऊँ थूँ, तीन को बढ़िया से पढ़ लेना और आप लोग अच्छे से पढ़ के जाना जो भी तैयारी की है। ये दस नंबर देखिए, दस नंबर अपठित गद्यांश पर आएगा। ये आपको जैसे कि एक मॉडल पेपर यूपी बोर्ड ने खुद ही वायरल किया था, यूपी एमएसपी पर जो मॉडल पेपर जारी किया था ना, उसके अकॉर्डिंग इसको भी तैयार कर लेना। जैसे यह कहना एक भूल है कि इच्छा, असंतोष, लोभ आदि के कारण मनुष्य आगे आगे बढ़ने को प्रेरित होता है, इसको पढ़ लेना। इसमें क्या होता है देखिए, अपठित गद्यांश में से सेम टू सेम नहीं आता है, ये आपको अपठित मिल जाएगा, पढ़ करके उसमें से ही उसका तीन प्रश्नों का उत्तर देना होता है। ये निर्धारित नहीं होता है कि सेम यही आएगा तो आएगा।
मैं बता दे रहा हूं कि इसी तरीके से आएगा कहानी के बेस पे अपठित गद्यांश, आप पढ़ के तीनों प्रश्नों का उत्तर देना है। ये पांच नंबर का अपठित आएगा। ये पहला प्रश्न रहेगा एक नंबर का, दूसरा रहेगा दो नंबर और दूसरा भी दो, यानी कि पांच नंबर का अपठित गद्यांश सेम नहीं आएगा। ये अपठित गद्यांश सेम नहीं आता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ग्यारह नंबर का ध्यान दीजिएगा। ग्यारह नंबर प्रश्न में क नंबर लिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन कर लिखिए। जैसे अनल और अनिल का अर्थ क्या होगा, अनल और अनिल का अर्थ क्या होगा, हवा और आग होगा या हवा और पानी होगा। यहाँ पे शून्य और आग, यहाँ पे आग और हवा। चारों विकल्प में से सत्य विकल्प क्या है, पढ़ के एकदम याद कर लिए होंगे शायद। दूसरा देखिए अंबुज और अंबुद, अंबुज और अंबुद, बादल और समुद्र, जल और बादल, कमल और बादल, यहाँ पे समुद्र और कमल, एकदम बढ़िया से छाप लेना। मैं सभी का वीडियो में सोल्यूशन बता चुका हूँ, आप लोग अगर नहीं देखे हैं तो वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल देते हैं, आज ही एकदम सोल्यूशन पढ़ लेना इसका। निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखिए, जैसे गति है, पयोधर है, तीर है। आपको यहाँ पे एक को सेलेक्ट करना है और एक का दो अर्थ बस लिख देना है, ठीक है ना। कॉपी में बढ़िया से पढ़ के जाइएगा। देखिए मैं इसका एनालिसिस करा देता हूँ फटाफट से बिना देरी के। निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए सही शब्द का अर्थ चयन कीजिए। जैसे कि बाबू यहाँ पे देखिए आशा से अधिक को क्या बोला जाए, आशा से अधिक इसी पर विश्वास करते हैं, यहाँ पे दिया है आशातीत, यहाँ पे आशा के विरुद्ध, यहाँ पे देखिए आशा के अनुसार आशावंती। चारों में से कौन सा सही है, एकदम आप लोग पढ़ के जाना आज, ठीक है। जानने की इच्छा रखने वालों क्या बोलते हैं बाबू, जानकार, ज्ञानी, जिज्ञासु, बुद्धिमान, सभी को मालूम है ना कैसे पढ़ के जाना है, एकदम तैयारी कर लेना बाबू, ठीक है। घ नंबर निम्नलिखित में से कि नहीं दो वाक्यों को शुद्ध कीजिए। दो वाक्य को क ख ग घ चार दिया है ना, इस चारों में से बस दो को शुद्ध करके कॉपी में लिख देना। जैसे कि मैं बता देता हूं, ध्यान दीजिए, व्यक्ति और समाज का घोर संबंध है, इसको बढ़िया शुद्ध कर लेना। बेटी तो पराया धन होता है, ये भी गलती है, होता है होती में अंतर समझ लीजिएगा, मतलब दो ही करना है, दो को छोड़ दीजिएगा। आप लगभग सभी तैयार कर लिए होंगे। ये देखिए, ये तो बारह नंबर प्रश्न से छह नंबर फिक्स है, सौ परसेंट फिक्स है बाबू, सौ परसेंट की यही आएगा। देखिए श्रृंगार रस और अथवा वीर रस लक्षण सहित उदाहरण दीजिए, दो नंबर का मिल जाएगा। किसी एक का उदाहरण सहित परिभाषा लिख देना है। ख नंबर उत्प्रेक्षा और उपमा अलंकार जो है इसमें से किसी एक को आपको लिखना है, ये भी उदाहरण सहित लिखना है, दो नंबर मिल जाएगा। इसके बाद देखिए कुंडलिया और तथा कुंडलिया छंद तथा दोहा छंद, इस दोनों में से किसी एक को लिखेंगे लक्षण सहित उदाहरण देकर, तो इसका भी दो नंबर मिलेगा। ये फिक्स है, सौ परसेंट फिक्स क्वेश्चन मैं बताया हूँ। यही अगर अच्छे से पढ़ के जाते हैं तो आज शाम को दो बजे के बाद जब आप बैठेंगे पेपर में तो नजर आएगा, तो बोलेंगे सर क्या बोले थे आप। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन, किसी विद्यालय के प्रबंधक को हिंदी प्रवक्ता की भर्ती हेतु एक पत्र लिखिए। ये हिंदी प्रवक्ता को भर्ती कराने के लिए एक पत्र लिखने के लिए आएगा, ये पत्र लेखन छह नंबर का आएगा। अगर वो नहीं आता है बाई चांस तो यहाँ पे अथवा वाला कर लेना बाबू। क्या है कि किसी बैंक के प्रबंधक यहाँ को कुटीर उद्योग प्रारंभ करने के लिए अल्प ब्याज में ऋण देने के लिए एक पत्र लिखिए, या इसी फॉर्मेट में आएगा सेम। क्या पूछेगा, किसी बैंक के प्रबंधक को एक पत्र लिखिए कि उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए ऋण की आवश्यकता है, या अपने अध्ययन के लिए ऋण के लिए पत्र लेखन आता है ना, मैं बहुत सारा बताया हूँ, उस पर इसी तरीके से उस पर भी लिखेंगे। फॉर्मेट सेम का ही है, भले उधार लेना है, बैंक से कर्ज लेना है, सेम फॉर्मेट में चलेगा, लेकिन पढ़ाई के लिए अलग होता है। इसके बाद ये देखिए चौदह नंबर, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर अपनी भाषा शैली में निबंध लिखिए। नौ नंबर का है टॉपिक, ध्यान से समझिए। कौन नंबर, आतंकवाद समस्या एवं समाधान, ये कदम वायरल क्वेश्चन, ये वाला अगर तैयार किए हैं तो बहुत सुंदर, दहेज प्रथा पे ही तैयार कर लेना। अब यह ग नंबर, पर्यावरण प्रदूषण यानी पर्यावरण संरक्षण आवश्यकता और महत्व, इसको एकदम सटीकली पढ़ लेना बाबू। इसके बाद दो यहाँ पे है कि मेरे प्रिय लेखक, मेरे प्रिय लेखक, इसके बाद अंग वर्तमान समाज में नारी की स्थिति, यानी ये पांचों निबंध जो है एकदम वायरल ही है। ये वाला हम जो है बहुत बार बताए हैं कि पर्यावरण संरक्षण आवश्यकता एवं महत्व, इसके बाद आतंकवाद समस्या एवं समाधान, इस पे एकदम बिना देखे हुए कैसे निबंध लिखें, वीडियो भी बना चुके हैं और डिस्क्रिप्शन में जाकर के सारी वीडियोस पड़ी है, देख लीजिएगा। और इस पेपर को बच्चों के पास शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक पढ़ करके और पेपर में आज लिख करके आए। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें सेलेक्ट किए गए हैं। ये पेपर जो सेट किया गया है बहुत ही अच्छे से तैयारी करके जाना, इसको अच्छे से समझ के एक एक क्वेश्चन को लगा देना। अगर क्वेश्चन बाय the way कोई नहीं निकलता है मतलब, तो ये अलग अलग सात मतलब कोड आता है आपके बोर्ड मतलब जिले वाइज, तो कहीं ना कहीं ये क्वेश्चंस जरूर आपको टकराए हुए मिलेंगे। एक एकाग दुगाग मतलब जो भी तैयारी की है बच्चे ना, उसका बेस्ट जाएगा। ठीक है, ये पेपर तैयार कर लिए, ये सेटिंग किया गया मॉडल पेपर के थ्रू। Thanks for watching.